तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो renegade immortal के नेक्स्ट नॉवल के चैप्टर नंबर 224 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम देखो जो बंदे नए हैं उनको मैं बता दूं कि वीडियो शाम को ही आया करेंगे, क्योंकि मुझे प्रिपरेशन और बाकी सब करने में टाइम लग जाती है और सुबह के समय मेरा कॉलेज भी होता है, तो यार शाम को ही वीडियोज़ आया करेंगी। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देख रखा कि कैसे ग्रीन डेविल डॉग सेक्ट के मास्टर वर्सेस यहाँ पे wang lin हो रहा था। मतलब ये फाइट तो शुरू नहीं हुई थी क्योंकि वो कल्टीवेशन में लीन होता है। wang lin वहाँ पे उसके पूरे सेक्ट को तबाह कर चुका होता, अकेला बंदा सेक्ट मास्टर बचा हुआ होता है और साथ में उसी की तरफ एक फरमान भी आ रही होती जो कि एम्परर के द्वारा आ रही होती है। तो देखते हैं कि क्या होने वाला है। और अब फिर wang lin के बारे में बताया जाता है, उसे नहीं पता होता है कि आखिरकार हेवनली बुल कॉन्टिनेंट में अभी हो क्या रहा है। अब वो कहता है कि डेविल डॉग सेक्ट ने पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है, अगर यहाँ पे कुछ भी बचा है लेकिन फिर भी तुम बाहर नहीं आ रहे हो, लगता है तुम तो बहुत ही कमीने हो। अब दिखाया जाता है कि वो उस पर अटैक करता है, जिसके कारण पता चलता है कि सामने तो एक सील लगी हुई है, एक फॉर्मेशन बिछी हुई है, जिसके कारण वो अंदर नहीं जा सकता। और तभी दिखाया जाता है कि अटैक करने के कारण वहाँ पे हलचल होने लगती है और उस लेक में से बहुत ही पावरफुल एनर्जी निकल रही होती है और वो लेक रैपिडली कोलैप्स होना शुरू हो जाती है। अब बताया जाता है कि वहाँ पे एक सील होती है और वो डिस्ट्रक्टिव फोर्स को पावरफुल कंटेन की हुई थी। और तभी दिखाया जाता है कि उसमें से एक पावरफुल फोर्स निकलती है और दिखाया जाता है वो पावरफुल कोई और नहीं, एक सी ड्रैगन होती है जो कि hundreds of thousand of feets बड़ी होती है। और बताया जाता है कि ये एक सेलेस्टियल बीस्ट होता है इमॉर्टल एंसेस्ट्रल कॉन्टिनेंट में, जो कि डेंस सेलेस्टियल एनर्जी को अपने अंदर समा कर रखता है और उसमें से एंशिएंट ऑरा भी निकल रही होती है। उस ड्रैगन के पास कोई क्लॉज नहीं होते, सिर्फ होते हैं तो लार्ज पाइथन के जैसा है उसकी बॉडी होती है और उसकी पावर भी काफ़ी ज़्यादा होती है। और जैसे ही वहाँ पे वो अपीयर होती है वो wang lin को देखते ही उस पर अटैक कर देता है, उसको डिवोर करने के लिए चला जाता है। wang lin भी उसको देखता है और उसे पता चल जाता है कि इस सी ड्रैगन की पावर किसी पीक गोल्डन एग्जाइल जितने से कम नहीं है। और यहाँ पे बताया जाता है कि ये असल में जो ड्रैगन है वो बहुत लंबे अरसे पहले एक एम्परर एग्जाइल को फॉलो किया करता था और उसके बाद ही उसने इस एम्परर उस एम्परर ने इस ड्रैगन को डेविल डॉग सेक्ट में छोड़ दिया। उसे कॉन्फिडेंट था कि इस डेविल डॉग सेक्ट में जब तक ये ड्रैगन मौजूद है तब तक उसे कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी, ये डेविल डॉग सेक्ट प्रोटेक्शन में रहेगी। अब जैसे ही वो बाहर निकलता है वो उसको इनगल्फ करने के लिए निकल पड़ता है। उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती किसी और वॉइड ट्रिब्यूट्स एक्साइल कल्टीवेटर से और उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि उधर सीन चेंज उसी फरमान वाले बंदे को जो कि उस तरफ आ रहा होता है और उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है। अब सी ड्रैगन wang lin के पास जाके उसको डिवोर करने लगता है। अब सेक्ट लीडर कहता है कि ये सी ड्रैगन मेरे ओल्ड एंचेस्टर ने छोड़ा है, अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो तुम्हें इसमें बहुत ही इफोर्ट लगेगा और शायद तुम इसमें सक्सीड भी ना हो पाओ कि तुम मेरे इस ड्रैगन को मार पाओ। और उसे यहाँ पे भरोसा होता है कि जब तक वो यहाँ पे कर पाएगा वहाँ पे वो बंदे आ जाएंगे, उसके एंचेस्टर आ पाएंगे। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है wang lin को जो कहता है कि चलो देखता हूँ कि आखिरकार तुम क्या कर सकते हो और तुम कितना मुझे मार पाओगे। अब यहाँ पे ओल्ड एंचेस्टर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, मतलब सेक्ट मास्टर काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है कि आज तो वो जिंदा बच जाएगा, उसको सिर्फ टाइम चाहिए जो कि अभी उसे मिल जाएगा। जिसके बाद हमें wang lin को दिखाया जाता है जो कहता है कि इसकी पावर ज़्यादा है और मुझे शायद इसमें एनर्जी की खपत ज़्यादा होने लगेगी, लेकिन वहाँ पे अपने पावर को रिलीज करता है और अपने साथ में गोल्डन एग्जाइल बीस्ट की तरफ देखता है और दिखाया जाता है कि वो अपने उसी पावर का यूज़ करता है, उसी अपने सोल आर्मर का, जिसकी वजह से उसकी पावर काफ़ी ज़्यादा इरप्ट होने लगती है। और अभी उसका पहला दफ़ा था जबकि उसने इसको यूज़ किया होता और तभी दिखाया जाता है इसकी वजह से उसकी पावर काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और तभी वो अपने संडर नाइट का यूज़ करता है जो कि उसकी फेथ स्पेल होती है। और इसी के साथ दिखाया जाता है कि उस फेथ स्पेल की कारण वहाँ पे चारों तरफ रोशनी हो जाती है और सब लोग इस पावर को देखकर मानो डर में ही कांप उठते हैं, क्योंकि जब उसकी पावर आर्केन लेवल से भी कम होती है तब तो उसने व्हाइट ट्रिबलेंट्स के बंदों को कपकपा कर रख दिया होता है और जबकि वो व्हाइट ट्रिबलेंट पे आ गया है तो उसकी पावर कितनी ही ज़्यादा होगी। और फिर हमें दिखाया जाता है कि wang lin मानो एक गॉड जैसी पावर को रिलीज कर रहा होता है और हमें उसी सी ड्रैगन को दिखाया जाता है जो कि उस सुंदर नाइट को देखकर, सुंदर सन को देखकर मानो पूरी तरह से डर चुका था। उसमें उसे बहुत ही टेरिफाइंग ऑरा का महसूस होने लगा होता है, यहाँ तक कि जो सी ड्रैगन जो जिसने एक एम्परर एग्जॉल्ट को फॉलो किया होता है उतना भी इसने कापा नहीं होता, उतना भी इसको इज्जत नहीं दी होती है। और दिखाया जाता है wang lin को जो सी ड्रैगन की तरफ देख कर कहता है या तो सरेंडर करो या फिर मरो। और जैसे ही यह आवाज़ उस सी ड्रैगन के कानों में आती है वो स्टॉल करके अपनी आंखों को खोलता है और वहाँ पे वो सीधे चलते हुए उसके नीचे अपने घुटनों पे आ जाता है। मतलब देख रहे हो यहाँ पे wang lin ने अपने से पावर का यूज़ करके सिर्फ अपने सरेंडर राइट जो कि एक फेथ स्पेल होता है उसको यूज़ करके इतने पावरफुल सी ड्रैगन को अपने अंदर समर्पित कर दिया होता है। वो उसके अंदर आ जाता है और दिखाया जाता है कि उस सी ड्रैगन की आंखों में wang lin एक ग्रैंड एम्परर की जैसा लग रहा होता है जो कि पावरफुल होता है। और हमें बताया जाता है कि ग्रैंड एम्प्रेस के अलावा ऐसे कोई किसी को स्लेव नहीं बना सकता जब तक कि उसका अपना खुद का मास्टर ना हो। लेकिन यहाँ पर wang lin ने उसे सरेंडर करने पे मजबूर कर दिया था। अब इतना ही नहीं बल्कि वहाँ पे हमें दिखाया जाता है सी ड्रैगन को जो कि अपने सोल ऑरा को निकाल कर wang lin की तरफ समर्पित कर देता है और दिखाया जाता है कि उसने उसके सोल को कंट्रोल कर लिया होता है। मतलब अभी wang lin के हाथों में उस सी ड्रैगन का लाइफ एंड डेथ का कंट्रोल हो गया था, वो उससे पूरी तरीके से बन चुका था। और इस नज़ारे को देखकर तो devil dao sect master पूरी तरह से हैरान हो जाता है, उसकी बॉडी मानो और कांपने लगती है और वो कहता नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये सी ड्रैगन मेरे ओल्ड एंचेस्टर को बिलोंग करता है, आखिरकार इसने wang lin के सामने ऐसे इतनी आसानी से सरेंडर कैसे कर दिया। उसे मानो विश्वास नहीं हो रहा था। वो तो यहाँ पर wang lin के उसी सरेंडर नाइट को भी देखकर डर चुका था, लेकिन यहाँ पर वो इस बात से और हैरान था कि उसने उसके सी ड्रैगन को अपने काबू में कर दिया था। वो कहता है कि आखिर कैसे हो सकता है, ये तो फेथ स्पेल था, उसको फेथ स्पेल कैसे आती है। और वो पूरी तरह से डर में आ चुका था और वो कहता है कि मैं मैं यहाँ पे ज़्यादा देर तक नहीं छिप सकता, मैं उसका फाइट नहीं कर सकता और वो मुझे टाइम भी नहीं देने वाला है और मुझे बस चाहिए तो टाइम का ताकि ओल्ड एंचेस्टर यहाँ पर आके मुझे बचा सके। और उसे ये भी पता था कि इम्पीरियल एडिक्ट भी यहाँ पे आने वाली थी और वो इंतज़ार करने लगता है कि कैसे भी करके वो लोग यहाँ पे कोई ना कोई आ जाए, या फिर ओल्ड एंचेस्टर या फिर इम्पीरियल एडिक्ट आ जाए, क्योंकि उसे भरोसा था कि इम्पीरियल एडिक्ट या फिर एंचेस्टर के आने के बाद वहाँ पर wang lin की इतनी हिम्मत नहीं होगी कि वो उसके सामने मार सके। अब दिखाया जाता है wang lin को जो कहता है कि अब बहुत हुआ, और वो वहाँ के बैरियर को भी बड़ी आसानी से तोड़ देता है और वहाँ पे Wang Lin devil dog sect master की तरफ देखने लगता है, उस पर अटैक कर देता है। और ये देखकर वांग सेक्ट मास्टर कहता है wang lin अगर तुमने मुझे मारा तो मैं एम्परर में एंचेस्टर तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ेंगे। वो एक एम्परर लेवल के कल्टीवेटर है, लेकिन wang lin कुछ नहीं बोलता, वो सीधे चला जाता और उस पर अटैक करता है। लेकिन दिखाया जाता कि तभी जैसे ही उसने अटैक किया होता है एक गोल्डन नाइट वहाँ पे अनइमेजिनेबल स्पीड से सामने आ जाता है, जिसे देखकर डेविल डॉग सेक्ट मास्टर जो कि पहले डर में था वो यहाँ पे खुश हो जाता है, एक्साइटेड होते हुए क्या आता है सेलेस्टियल एम्परर मैसेंजर यहाँ पे तो ये सच में आ गया और ये एम्पीरियल एडिक्ट है। wang lin मैं देखना चाहता हूँ कि आखिरकार तुम मुझे कैसे मार पाते हो, क्या तुम सच में इंपीरियल एडिक्ट के खिलाफ खड़े रह सकते हो। अब दिखाया जाता है कि वो गोल्डन नाइट चमकने लगती है और वहाँ पे वहाँ पे आती है मैसेज जो कहती है डेविल डॉग सर अपने एडिक्ट को एक्सेप्ट करो। अब जैसे ही वहाँ पे ये बोलता है डेविल डॉग सेक्ट मास्टर की आंखों में मानो खुशी आ जाती है, उसे लग रहा होता है कि वो बच जाएगा, लेकिन wang lin उस गोल्डन नाइट पे जरा सा भी ध्यान नहीं देता, उसे पूरी तरह से इंपीरियल एडिक्ट को इग्नोर कर देता है और वो उस पर अटैक पे अटैक करना शुरू कर देता है। अब यहाँ पे इंपीरियल एडिक्ट के सामने ही किसी को मार देना मतलब जिसको इंपीरियल एडिक्ट दिया जा रहा है उसे उस वक्त कोई भी नहीं मार सकता है, किसी के पास इतनी अथॉरिटी नहीं है, वरना वो एम्पायर के खिलाफ आवाज़ उठा रहा है। अब उसको मारता हुआ देखकर डेविल डॉग सेक्ट मास्टर की मानो दिल और भी कांप उठी थी, क्योंकि यहाँ पर उसने देखा कि wang lin पूरी तरह से इंपीरियल एडिक्ट को इग्नोर कर रहा है, उस पर अटैक करने लगता है, पूरी पावर से अपने आप को रेसिस्ट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन wang lin उसे मारता है, इतना मारता है कि उसके मुंह से खून निकलने लगता है, उसकी आंखों में डर दिखने लगता है। लेकिन इसी के साथ हमें दिखाया जाता है उस गोल्डन फिगर को जो ये देख कर कहता है कि रुको, क्या तुम्हें इंपीरियल एडिक्ट का कोई भी डर नहीं है, आखिर तुम कैसा कर सकते हो, आखिरकार तुम इंपीरियल एडिक्ट के जाते हुए तुम किसी को कैसे मार सकते हो, आखिर तुम पीछे क्यों नहीं हट रहे हो। लेकिन wang lin उसे कम्प्लीटली इग्नोर कर देता है। wang lin कहता है कि तुम्हें तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा और वो अपने थर्ड पंच को उसको मारने लगता है। लेकिन तभी दिखाया जाता है डेविल डॉग को जो कहता है कि इंपीरियल एडिक्ट यहाँ है, अगर तुमने मुझे मारा तो तुम भी मारे जाओगे। लेकिन लेकिन wang lin रुकता नहीं, इस पर अटैक पे अटैक करने लगता है। इसी के साथ हमें गोल्डन फिगर को दिखाया जाता है जो उसके तरफ भागते हुए कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई एरोगेंट, आखिरकार तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं यहाँ पे इंपीरियल एडिक्ट को अनाउंस करने के लिए आया हूँ, तुम पीछे नहीं हटोगे तो मतलब तुम हमारे इंपीरियल एडिक्ट का खिलाफ कर रहे हो कि तुम खिलाफत में जा रहे हो। लेकिन दिखाया जाता कि wang lin फिर भी नहीं रुकता, जिसको देखकर उसे खुद बैटल में आना पड़ता और उसके पावर को जैसे ही wang lin अटैक करता उसको रोक देता है। लेकिन दिखाया जाता है उस बंदे के भी पसीने छूट जाते हैं क्योंकि वो पंच बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है और उससे वो बहुत थाउजेंड फीट जाके दूर फेंका जाता है। और वो खांसते हुए कहता है कि एम्परर एम्परर एग्जाइल कल्टीवेशन आखिर कैसे हो सकता है, और उसे विश्वास नहीं होता कि इस बंदे के पास इस लेवल की कल्टीवेशन कैसे हो सकती है। अब wang lin रुकता नहीं, उस पर फिर से अटैक करने लगता है। उसके मन में जितने गुस्से थे उन सबको निकाल कर उसको मारने लगता है। अब दिखाया जाता है कि उसको मारने लगता है और वहाँ पे उसके आखिरी शब्द होते हैं एंसेस्टर प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, लॉर्ड मैसेंजर प्लीज़ मुझे बचा लीजिए। लेकिन उस मैसेंजर के पास भी इतनी ताकत नहीं थी कि वो अभी wang lin के गुस्से को रोक सके। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है वो उसे बार बार धमकी दे रहा होता है और एम्परर मैसेंजर भी कह रहा होता है कि मत करो ऐसा, तुम खिलाफ जा रहे हो। लेकिन wang lin रुकता ही नहीं, उस पर फिर से अटैक करना शुरू कर देता है। और हमें दिखाया जाता है उस गोल्डन बंदे को, मतलब वही आर्मी वाले बंदे को, जो कहता है रुको, और वो उसकी तरफ आगे बढ़ने लगता है। लेकिन wang lin इतने गुस्से में था कि वो उसकी तरफ अपनी नजरें करके देखता है और मानो उस नजरे से ही वो गोल्डन लाइट वाला बंदा पूरी तरह से डर जाता है और कहता है ये कैसे हो सकता है। वो मानो वो बंदा कप कपाने लगा था क्योंकि जिस तरीके से wang lin उस बंदे की तरफ देख रहा था वैसा सप्रेशन आज तक उसने कभी भी फील नहीं किया था। वो फील किया था तो सिर्फ सेलेस्टियल एम्पायर की निगाहों से ही, और wang lin की पावर सेलेस्टियल एम्पायर जितनी भले ही ना हो, लेकिन यहाँ पे वो उतनी ही पावर, उतनी ही पावरफुल निगाहों से उसकी तरफ देखने लगता है। वो आगे अपने कदम को बढ़ा ही नहीं पाता, जो कि पहले था वो और भी दूर हो जाता है। हमें दिखाया जाता है wang lin को जो गुस्से में उस पर अटैक करता है। अब यहाँ पे देख लेता है कि कोई भी उसको बचाने के लिए नहीं आ रहा है, जिसको देखकर वो सेक्ट मास्टर कहता है कि जबकि मैं मरने वाला हूँ तो क्यों ना तुम हाँ तुम्हें साथ लेकर मरूँ। और वो यहाँ पे खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट करने की सोचने लगता है ताकि वो वहाँ पर wang lin को भी अपने साथ मार सके। अब इस सिचुएशन को देखकर मानो उस बंदे के पास भी कोई ऑप्शन नहीं होता। फाइनली अपने उसी वो एम्पायर एडिट को निकालता है और पढ़ने लगता है, जहाँ पे उसमें लिखा होता है कि अगर तुम वहाँ पे डेविल डॉग सेक्ट में जा रहे हो और वहाँ का सेक्ट मास्टर मरा हुआ है तो जिस बंदे ने भी उसको मारा है जिसका नाम wang lin होने वाला है, तो wang lin उस एम्पायर एडिट को एक्सेप्ट करेगा और उसे हमारे सेंट्रल कॉन्टिनेंट में आना होगा, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि आखिरकार उसने डॉफ वे की कैसे मदद की है, मैं उसे भूल नहीं सकता। अब जैसे ही एम्पायर मैसेजर उस मैसेज को पढ़ता, मानो उसके भी रूहें कांप जाती हैं, क्योंकि उसके पास भी इतनी अथॉरिटी नहीं थी कि वो ऐसे ही उस मैसेज को पढ़ सके। क्योंकि यहाँ पे हमें बताया जाता है कि जितने भी एडिक्ट होते हैं जब कोई बंदा उसको पढ़ने की कोशिश करता है तो वहाँ पे उसके द्वारा पोजेस कर लिया जाता है और मानो उसकी माइंड उस एम्परर एडिक्ट के साथ जुड़ चुकी हो, वो अपने होशो हवास में नहीं रहता, जो कि उस उस एडिक्ट में लिखा होता है वही वो बोलता रहता है और वो फाइनली वहाँ पे उन सब के साथ अनाउंस करता है। फाइनली वो फिर से वापस अपने कॉन्शियसनेस को रिगेन करता है। अब यहाँ पे हमें डेविल डॉग सेक्ट मास्टर को दिखाया जाता है जो ये जानकर पूरी तरह से हैरान हो जाता है, लेकिन Wang Lin अटैक पे अटैक किए जाना रहता है, वो रुकता नहीं और अपने सारे स्पेल विन हर एक चीज़ को अटैक पे शुरू कर देता है, अपने सारे पावर्स का यूज़ करने लगता है, अपने सोल प्रेशर को डालने लगता है और दिखाया जाता है कि थोड़ी देर बाद ही वो अपनी फुल फोर्स से डेविल डॉग सेक्ट मास्टर को मार देता है, मतलब अपनी पावर से उसको कोलैप्स करके वहीं पे मार देता है। अब यहाँ पे हमें उस इम्पीरियल मैसेंजर को दिखाया जाता है जो कि अभी बहुत ही ऑकवर्ड पोजीशन में होता है, क्योंकि उसने यहाँ पर Wang Lin को ही रोकने की कोशिश की होती है, उस पर अटैक भी किया होता है और उसे पता होता है कि ये जो मैसेज था वो Wang Lin के लिए होता है और जिस पे भी एम्पायर का एडिक्ट होता है अगर उस पर अटैक किया जाए तो उसको सजाए मौत मिलती है और वह समझ जाता है कि उसने बहुत बड़ी कांड की है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वो उसके सामने झुकते हुए क्या था, फेलो कल्टीवेटर वांग मुझे ब्लेम मत कीजिए, मैंने कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये एम्पायर एडिक्ट ऐसा हो सकता है, अगर मुझे इसके बारे में पहले पता होता तो मैं ज़रूर आपके साथ मिलकर आपके ट्रेडर को ही मारने में मदद करता। अब देखो यहाँ पे उसने किया क्या, ये एडिक्ट होता है वो असल में Wang Lin के लिए होता है, लेकिन यहाँ पे वो इम्पीरियल मैसेंजर आकर Wang Lin पे ही अटैक करता है और वो मदद कर रहा था डेविल डॉग सेक्ट में, जिसकी वजह से देखा जाए तो यहाँ पे उस इम्पीरियल मैसेंजर को सजाए मौत दी जा सकती थी अगर यहाँ पे Wang Lin चाहता तो। और इसी कारण वो मैसेंजर बहुत ज़्यादा डर जाता है और भीख मांगने लगता है कि देखो मुझे नहीं पता था। लेकिन यहाँ पे हमें Wang Lin को दिखाया जाता है जो कि उसकी तरफ देखने लगता है गुस्से से, बहुत ही गुस्से से, क्योंकि उसने रोकने की कोशिश की होती है। तो इसी के साथ हमारा ये एपिसोड खत्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। अब देखो कुछ ही चैप्टर्स बचे हुए हैं, अगले वीक खत्म होने से पहले ये सारे एपिसोड्स खत्म हो जाएंगे और इसके बाद में नई सीरीज को स्टार्ट करने वाला। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।